असलाम लेकुम हम मैक्स की बुक 5 काउंडाउन बुक 5 के पेज नेंबर 131 पे 131 132 133 पर भी एक साइज हैं आपको पता है कि हर ट्राइंगल की तीन साइड होती है और उसमें तीन एंगल होते हैं ठीक है कैसा भी ट्राइंगल हो इसकी तीन साइड वोती है हम ट्राइंगल बना सकते हैं अगर हमें टीन आप्षिन हैं हमाई पस तीन मुफ्तलिफ तरह से चैनल कंस्टर्क्ट हो सकता है या तो हमें ट्राइंगल की तीनो साइड्स पता हो ठीक है या फिर हमें ट्राइंगल की दो साइड्स पता हूं और साथ में एक एंगल पता हूं और यह एंगल किसके दम्यान होगा इन दो साइड्स के दम्यान का एंगल ठीक है दो क्या है गर ये बात चल जाए तो भी हम पूरा ट्रांगट की लेंद की दूरत नहीं पड़ाइगी तर चील है या फिर रम ट्राइंगल बना सकते हैं एक तरीटे से कि हमें एक साइड की लेंद पता हूँ जब साइड बोलते हैं तो साइड की लेंद्ध साइड की लेंग्थ यानि साइड की लंबाई ठीक है और तीसा तरीपा ये है कि हमें वन साइड की लेंग्थ पता हो और क्या पता हो दो एंगिल्स पता हूं तो सब में तो पहले जल्दी से मैं आपको समझाता हूं कि अगर आपको साइड की लेंग्थ पता है तो कैसे बनेगी इसके लिए आपको कंपस करना पड़ेगा कंपस को खोलेंगे कंपस में पैंसल लगाएंगे एक्जाम्पल में आपको ददेता हूं के एक ट्रायंगिल है जिसकी साइड ए भी जो है वो है फासेंटीमिटर है उसकी साइड बी से जो है वो थी सेंटीमिटर है उसकी साइड आए एक्जाम्पल बुक में दी हुए पेज वन थर्टीवन पे तो अब मैं क्या करूंगा एबी फाइफ सेंटीमीटर से लगा लूँँगा जैसे भी रगा लूँँ उसका जो भी डायक्शन हो डोजन्ट मैटर एबी फाइफ सेंटीमीटर जादा असानी है कि पेज के सेंटर में रखते वे जीरो पर मार्क करें फाइफ पर मार्क करें और दोने को जोइन करें ख्यार लखें कि इसमें गंगी खराबी आपकी नहों के कि देखने में समझ में यारो लाइन का अधिशीर होई एंड पॉइंट स्टाट पॉइंट को क्लियर मसूस हो रहे हो क्योंकि वहीं से फिर हमने आगे कंस्ट्रक्ट करना यह रसका एंड पॉइंट स्टाट पाइबी फाइव सेंटीमीटर ऐसे ही लिख लीजेगा इसको प पता यहां से कहीं पनें यह कहां के मिलेंगी मैं नहीं पता तो एक रेज्ज है कि यह के पाटि दून यह मिलत सकती है दूना अपस में इस के लिए है बाउगा क्मपस आपकर होगा टो क्या करेंगे कि 2-3 सेंटीमेटर खूलेंगे को लिए जीरो पर उसकी नोग रखेंगे और श्री पर पैंसिल की नोग रखेंगे फिर बी का जो डॉट बनाव है बी का जो एंड डॉट है इस पर रखेंगे बी-सी बनाने के लिए और हम यह एक आर्क सी बना देंगे can't be back-pay एक आज बना देंगे कर अजान बना कि यहां तक में कहीं की वो लाइन आ सकती हैं डार यार और लान स电 बनाने के एग डॉट पर लखा इसको और इस आरक को दूसरी आरक के सथा कर दिया यह देखिए इस तरह से ठीक है अब ये दोनों आज जहां मिल गए ये वह पॉइंट है हमारा इसको थोड़ा सा बोल्ड कर लिया जो कि हमारी दोनों लाइस को जोइन जहां पर होंगी जहां पर मीट करेंगी लाइन तो इसको हमने स्केल से मिला दिया और इस सवाल को करने के लिए ये आज बनी छोड़ गया ताकि ये पार जल्ल है कि आपने कैसे कंस्ट्राइट किया ठीक है इस पॉइंट के नाम सी होगा अब बी सी थी सेंटिमेटर और एसी थी फूर सेंटिमेटर ये पहरा दरीका है जी ज क्या है तो यह क्या है दूसरा तरीका है दो साइट पता हो और इसके रमियान के अंगल पता चल जाए तो भी हम बना सकते हैं तो यह कैसे बनाई जाएंगी सबसे पहले तो जी आपको दो साइट्स पता हैं एक्जाम्पल हम बुक की ही लेते हैं जिसके अंदर हमें पी क्यू पता है फोर सेंटीमीटर हमें पता है पी आर पहले पहले हैं और पी एर की दव्यान जो एंपिटिमिटेगरी चहिसे लाँचाना एक करेंगी तो उसके बना ताकि यह इदा क्लीन वन राइन और इन डॉट्स को यूज करना हो को चूंकि आगे तो वह हमें इसली नजर आ रहे हूं रॉट्स ठीक है अच्छा जिसके बाद हमें पता है कि दूसी राइन कितने कितने सेंटीमेटर की फोट सेंटीमेटर की आप इसको अगर मैं नाम दिया पी क्यूँ मुई पर दूसी राइन राइन और यहाँ ँडाय चैकर का छे सेंट्स ठातर यु और चैले सेटें सर्फ होगे और दूसी राइन और यहां ऑई होगा ठीक है तो हम से पता है के पी हार पीन रखियो न ơiव श्यसके टीमेटर पेIt यॉट हरुपे न फोलभादी क जिरो ने सेंटर पॉैंट पीटर का जो सैंटर पॉाइंट अबके बिए पे परेखाएंगे allege उनलाइन के साथ फिकास डोट यह साथ इस डॉट को में लाके हम अलाइन कर देगे, अलाइन होगी, लाइन स्ट्रेट होगी, अब आपे बता है कि P Q की जर्माइन एंगल 40 डिगरी है, तो हम यहां से 0 गिनेंगे, 0, 10, 20, 30, 40, 40 यह आ रहा है, यहां पर एक डॉट लगा देंगे फिलाल, ठीक है, अब इस लाइन को जो हम P और इस डॉट की लाइन को भी असे मिला देंगे, जो जी हमारा अटुमेटिकली, पूरा ट्राइंगल कंस्ट्रक्ट हो गया, यहां पर हम लिखेंगे P Q पर 4 cm, यहां पर हम लिखेंगे 40 डिगरी, अब आप कहेंगे कि इफ़र दूसरी साइड का आंगी, जी, तो अभी इसमें गलती है, यह गलती होई है, इसके अंदर, क्या हुआ जी, इस लाइन को आपने लंबा नापा तो इस लाइन को इस पॉइंट से मिलाना जूरूरी नहीं है, हो सकता है कि यह लाइन यहां कहीं हो, यहां कहीं हो, यहां कहीं हो, तो यह कंस्रक्शन, अक्सर यह गलती इस कंस्रक्शन में आ और आपने 40 टेगरी लिया था पी आर के लिए तो जुरूरी नहीं था कि ये लाइन इतनी ही लंबी होती तो जनाब आपको स्केल को इन दो पॉइंट्स को रखते वे इन दो पॉइंट्स के दम्यान लाइन बनेगी लेकिन लाइन की लंबाई हमें बताएगी है मौझूद है वो है 4 cm तो पहले आप नापने कि ज़रा पी के उपर 0 रखेंगे जो पी का पॉइंट था और जो नया हमने पॉइंट लगया है उसके उपर स्केल टच करेंगे और देखेंगे 4 cm कहां आ रहा है पर चला जी 4 cm वहां नहीं आरा जहां डॉट लगा था 4 cm उससे पीछे कहीं आ रहा है इसी सीध में तो उस सीध के अंदर आप 1.4 cm का लगाएंगे अचली यह है हमारा असर पॉइंट वह पॉइंट तो इस लिए था कि यह याद रहे कि इस डिरेक्शन में इस एंगिल पे लाइन बननी है लेकिन लंबाई कितनी होगी वह मौजूद है उस मौजूद मेजर्मेंट के हिसाब से लंबाई बनाएंगे तो अब इस पॉइंट से हम इन दोनों को मिलाते हैं जी जाना में तो दिस इस एक कर्रेक्ट 4 लीजिए 4 सेंटीमेटर एंड 4 सेंटीमेटर टीजी साइड हमें नहीं पता थी यह तीन चीज़ हमें बता थी तो फी क्यू आप यह वाला पॉइंट जो यहां बनावा इसको बना चोड़ देंगे कि यह एं कंस्रक्शन कर रहे हैं तो इस कंस्रक्शन के साप्स यह वाला बना छोड़ेंगे ताक यह बता चलता है कि अब हम बात करेंगे चौझा तरीका को तीसा तरीका किया कि हमें एक साइट पते और दो एंगिल पते हैं अगेन असान है इसी e-book की example को मैं दमजाता हूं आपको जिसमेnh के आपको दिया ह manual है x,y,z बनाना है और लंबाई हमें पता है Wx की अच्छा, क्या है? और Wx की लंबाई है 3.5 cm जब example देते हैं तो decimal मी नहीं ले जाना चाही है 3.5 cm उसके बाद हमें पता है कि एक है डब्ल्यू एक्स डब्ल्यू वाई उसका एंगिल है जी फिफ्टी डिग्री और एक है जी यह लेंट को उपर मार्क कर देते हैं लेंग बाई से और एक एंगिल है डब्ल्यू एक्स वाई उसकी मेजरमेंट इसी फॉर्टी फाइव डिग्री अच्छा जो सेंटर में होता है एक्चुली यह है एंगिल का पॉइंट ठीक है तो पहले हम डब्ल्यू एक्स लेगा लेते हैं वह तो असान है ना पहली बात हो गई कि लेंज पता ह होती है अगर पहली लेंट पता है तो उसको हम जल्दी से स्केल से कर लेते हैं तो डब्ल्यू एक्स री पॉइंट फाइव बनाकर दिखाते हैं जीरो पे डॉट ले लिया और इंट कॉपर से मिला दिया ठीक है यह डूट क्लीन लखने के लिए हम लेते हैं इसके बाद कि यहां यहां क्या है जिए अ सबहido कर एक्सान आ लेगा ऑच्छा जी यानिए डब्ल्यू को जब सेंटर लेंगे एक्स की तो निई टरफ Nich को हम फिफ्टी डिग्री पे पॉइंट लेंगे अगें यह याद रखिएगा यह पॉइंट असल में नहीं है जितनी लैंथ होगी है इसके बाद हमने नेक्स्ट के लिए 45 डिग्री लेना है तो एक्स पर रखेंगे और जिरो इस तरफ लेंगे और 45 डिग्री को हम यहाँ पर मेज़ए करेंगे जल्दी से अब यह दो बॉइंट सा घया है हमारे पास ठीक है यहाँ से हम टेंटेटिव लाइन बनाएंगे विल्किक यहाँ नहीं से ऑक ल Apache들 black कल्यकी लाइनй inseadne देखिए दोलों नहीं जहां मिलेंगी आटुमाइटिक लिए हमारे पॉइंट हो जाए कि अब जो जहां मिली है उनको सॉलिट कर देंगे जाए ठीक है जी तो यह हमारे पास यह 3.5 है यह और कि यह 50 है 50 डीग्री यह 45 डीग्रीए और यह हमारे पास लिए वाए यह तीशा दरीवारा थाजी थाइंगिल का स्ट्ट करने माद तहुंगी आटुमीय बात समझा गई होगी